किसी भी वैक्ति के जीवन में सबसे स्रेष्ट, माता, पिता एबम गुरू होता है उसी के आदर्स मार्क पेच चलके आगे प्रगती की ओर कोई भी वैक्ति जाता है ना ही तो हम अपने मा का कर्ज कभी चुका सकते है ना ही कभी पिता का कर्ज चुका सकते है तीसरा गुरू जो हमें अच्छी सीक्षा देकर हमें एक अच्छा बैक्ती बनने में हमें मदद करता है जिसे कभी भी हम ये कर्ज को नहीं अदा कर सकते है क्योंकि किसी भी बैक्ती के अच्छा बनने के लिए इसमें जैदातर शिक्षक का ही प्रभाब होता है जैसा ज्यान उसे मिलता है वैशा ही वह बैक्ति अपने आने वाले स्रमय में पालन करता है इसलिए किसी भी बैक्ति को हमेशा याद रखना चाहिए कि उसके अपने जीवन में अपने माता पिता एवब शिक्षक का आभार हमेशा रहता है